नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। khalistani आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या को लेकर अब बड़ा खुलासा हुआ है। दरअसल चीनी एजेंट ने हरदीप सिंह निज्जर की हत्या की थी, ये बड़ा खुलासा हुआ है। Canada लगातार भारत पर हरदीप सिंह निज्जर की हत्या का आरोप मढ़ रहा था, जिसके बाद भारत और Canada के बीच लगातार तनाव बढ़ रहा है। लेकिन इन सब के बीच अब ये बड़ा खुलासा हुआ है कि चीनी एजेंट ने ही हरदीप सिंह निज्जर की हत्या की थी और भारत को फंसाना उसका मकसद था। ये बड़ा खुलासा चीनी मानवाधिकार कार्यकर्ता की ओर से किया गया है। साथ ही ये भी खुलासा हुआ है कि सीसीपी यानी जो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी है उसके अंदर से ही ये चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। किसी और ने ये खुलासा नहीं किया है, बल्कि सीसीपी के भीतर से ही ये खुलासा हुआ है। एक चीनी मूल की ब्लॉगर जेनिफर जैंग ने ये दावा किया है कि Canada में अलगाववादी जो khalistani आतंकी है हरदीप सिंह निज्जर, उसकी हत्या के पीछे भारत नहीं बल्कि चीन की कम्युनिस्ट पार्टी का हाथ है। तो जिस तरीके से लगातार भारत और Canada के बीच जो तनाव बढ़ रहा है, जाहिर तौर पर Canada के जो प्रधानमंत्री हैं Justin Trudeau, उन्होंने भारत पर ये आरोप मढ़ा था कि भारत के जो एजेंट हैं उन्होंने हरदीप सिंह निज्जर की हत्या की है और उसके बाद भारत ने Canada को मुंहतोड़ जवाब दिया। भारत के विदेश मंत्री s jaishankar लगातार ये बोल रहे हैं हर एक अंतर्राष्ट्रीय मंच से कि अगर Canada ये आरोप लगा रहा है तो Canada हमें सबूत दे, हम मानेंगे, लेकिन सबूत उनकी तरफ से नहीं दिया गया, जिसको लेकर जो Canada में ही जो विरोधी हैं, जो विपक्षी हैं, दरअसल वहां पर उन्होंने भी सबूत मांगे, लेकिन सबूत Justin Trudeau ने नहीं दिए। और उसके बाद अब ये बड़ा खुलासा जो है वो जेनिफर जैंग ने किया है। एक चीनी लेखक और साथ ही यूट्यूबर लाओ डेंग का भी जिक्र उनकी तरफ से किया गया है, जिसके हवाले से उन्होंने ये जानकारी दी है। यानी जो जेनिफर जेंग है, जो कि एक चीन की ही ब्लॉगर हैं, लेकिन वो रहती अमेरिका में हैं, उनकी तरफ से ये जानकारी दी गई है कि दरअसल चीन के एक लेखक हैं और साथ ही यूट्यूबर हैं लाओ डेंग, दरअसल वो सीपीसी के भीतर से ही यानी चाइनीज जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसके भीतर से ही उन्हें ये जानकारी मिली है कि चीनी एजेंट ने हरदीप सिंह निज्जर की हत्या की ताकि भारत को बदनाम किया जाए, ताकि भारत को फंसाया जाए, और ये बड़ा खुलासा उनकी तरफ से किया गया है। आतंकी निज्जर की हत्या को लेकर Canada ने भारत पर तमाम आरोप लगाए थे, तमाम सवाल उठाए थे, लेकिन अब ब्लॉगर जेनिफर जेंग ने यह आरोप लगाया है कि Canada में khalistani आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के एजेंट शामिल हैं। जेंग ने जो जानकारी अपने एक्स पर साझा की है उसमें ये लिखा है कि इस हत्या के बाद चीन का जो मकसद था वो भारत और पश्चिम देशों के बीच कलह पैदा करके भारत को फंसाना था और लगातार चीन ऐसी नापाक चालें चलता रहा है। ये कोई पहला मौका नहीं है। जब से Canada ने और Justin Trudeau ने भारत के ऊपर ये आरोप मढ़ा है, लगातार दुनिया के तमाम देशों ने न सिर्फ भारत का समर्थन किया है बल्कि भारत लगातार इन आरोपों को खारिज करता रहा है। भारत ने Canada से सबूत मांगे लेकिन सबूत उनकी तरफ से नहीं दिए गए और ये शुरुआत से ही कहा जा रहा था कि ये भारत के खिलाफ एक बड़ी साजिश जो है वो चल रही है। आ, इसकी वजह ये भी हो सकती है कि Canada के जो प्रधानमंत्री हैं Justin Trudeau, उन्हें वहां पर एक वर्ग विशेष का वोट बैंक चाहिए और खालिस्तानियों के दबाव में वो भारत पर इस तरीके का आरोप मढ़ रहे हैं। लेकिन अब ये जो ब्लॉगर है जो चीन की ही रहने वाली है लेकिन फिलहाल वो अमेरिका में रहती हैं, उनकी तरफ से ये बड़ा खुलासा किया गया है कि चीनी एजेंट ने ही हरदीप सिंह निज्जर की हत्या की थी और मकसद था भारत को फंसाना, जिसका लेकर तमाम आरोप भारत पर लगाए भी गए। लेकिन हैरान करने वाला खुलासा जेनिफर जैंग ने किया है, जो कि एक चीन मूल की अधिकार कार्यकर्ता और पत्रकार हैं जो वर्तमान में अमेरिका में रहती हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर उन्होंने बाकायदा एक पोस्ट शेयर किया है, एक वीडियो शेयर किया है जिसमें जैंग ने निज्जर की मौत को हत्या करार देते हुए ये लिखा कि आज Canada में सिख धार्मिक नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के बारे में चौंकाने वाले खुलासे सीसीपी चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के भीतर से सामने आए हैं। ये आरोप लगाया गया है कि हत्या सीसीपी एजेंटों द्वारा ही की गई थी, यानी भारत की उसमें कोई भूमिका नहीं थी, भारत के एजेंटों की कोई भूमिका नहीं थी, जैसा कि आरोप जो है Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau ने मढ़ा भारत के ऊपर। 18 जून 2023 को आपको ये बता दें कि भारत में नामित आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर की ब्रिटिश कोलंबिया के सरे में गुरु नानक सिख गुरुद्वारे की पार्किंग में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। और ब्लॉगर ने अपने आरोपों के लिए चीनी लेखक और यूट्यूबर लाओ डेंग के दावों का जिक्र किया है, जो उनके मुताबिक अब Canada में रहते हैं, जो कि सीपीसी के भीतर से उन्होंने ये जानकारी जुटाई है। और साफ तौर पर जो टारगेट था वो ये था कि भारत को किस तरीके से फंसाया जाए। क्योंकि जैंग ने अपने पोस्ट में और वीडियो में इस बात का दावा किया है और कहा है कि लाओ ने इसी साल जून की शुरुआत में ये कहा था कि उनकी व्यवधान पहल इग्निशन प्लान के तहत सीसीपी राज्य सुरक्षा मंत्रालय ने एक उच्च पदस्थ अधिकारी को सिएटल अमेरिका भेजा था। वहां एक गुप्त बैठक आयोजित की गई जिसका उद्देश्य भारत और पश्चिम के बीच संबंधों को खराब करना था। एजेंटों को Canada में सिख नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या करने का काम सौंपा गया। बैठक के बाद चीनी कम्युनिस्ट पार्टी एजेंटों ने हत्या की योजना को सावधानी पूर्वक अंजाम भी दिया और हत्या के बाद सबूत भी नष्ट किए और साथ ही खुलासा उनकी तरफ से ये भी किया गया है कि दरअसल तौर तरीके जो हैं सीसीपी के तौर पर समझाए गए और 18 जून को बंदूकों से लैस एजेंटों ने निज्जर को ट्रैक किया। जब काम पूरा हुआ तो सबूतों को मिटाया, बाकायदा जो कार में उसकी डैश कैमरे लगे थे उसे नष्ट किया। हत्या को अंजाम देने के बाद एजेंट भाग गया और उन्होंने सभी सबूतों को नष्ट करने के लिए अपने हथियार और कपड़े जला दिए। अगले दिन वो दरअसल Canada के एयरपोर्ट पर चले गए। ये तमाम बातें उन्होंने उस वीडियो के माध्यम से शेयर की है। तो कितना बड़ा ये खुलासा है और जाहिर तौर पर Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau पहले ही पूरे मामले में फंसे हुए हैं, क्योंकि जिस तरीके से भारत ने जवाबी कार्रवाई Canada पर की है, जिस तरीके से भारत ने Canada के 40 राजनयिकों पर एक्शन लिया है और उन्हें देश छोड़ने का आदेश दे दिया है, 10 अक्टूबर तक उन्हें देश छोड़ना होगा। जिस तरह की साजिश ये भारत के खिलाफ चल रही थी इतने बड़े पैमाने पर, चूंकि जाहिर तौर पर अभी जी ट्वेंटी सम्मेलन बीता है और इसके अलावा अगर बात की जाए तो जिस तरीके से दुनिया के तमाम बड़े राष्ट्र अध्यक्ष भारत की तारीफ कर रहे हैं, भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ कर रहे हैं, उनके नेतृत्व की तारीफ दुनिया कर रही है, उससे कुछ देशों को तकलीफ हो रही है, उससे उन तमाम लोगों को तकलीफ हो रही है जो कि भारत विरोधी हैं, जो भारत में बैठे देश विरोधी हैं, जो कि चीन, पाकिस्तान, Canada जैसे देशों के एजेंडे पर काम करते हैं, जो खालिस्तानियों के एजेंडे पर काम करते हैं। तो ऐसे में जब उन्हें तकलीफ हो रही है तो भारत को अस्थिर करने का जिम्मा जो है कुछ लोगों को सौंपा गया है और कहीं ना कहीं Justin Trudeau ने उसमें बढ़ चढ़कर भूमिका निभाई है। और जिस तरीके से Justin Trudeau को जवाब भारत की ओर से दिया गया है, हर अंतर्राष्ट्रीय मंच से भारत ने Canada से इस बात के सबूत मांगे हैं कि निज्जर की हत्या का आरोप अगर आप भारत के एजेंट पर मढ़ते हैं तो आप सबूत दीजिए। अगर आपकी जांच एजेंसी जांच कर रही है तो जांच पूरी होने का भी हम इंतजार करते हैं, सबूत हमें चाहिए, लेकिन सबूत Canada नहीं दे पाया। और उसके बाद अब ये बड़ा खुलासा, इस खुलासे में अगर जो बातें कही गई हैं कि किस तरीके से निज्जर की हत्या में चीनी एजेंट का हाथ था और उसको लेकर अगर जांच आगे बढ़ती है तो जाहिर तौर पर Canada की अंतर्राष्ट्रीय मंच पर बड़ी किरकिरी होने वाली है। जिस तरीके से यूएई, अमेरिका, ब्रिटेन का साथ Canada को चाहिए, लेकिन अभी फिलहाल Canada पूरी तरीके से अलग थलग पड़ता नजर आ रहा है। जिस तरीके से चीन के कहीं ना कहीं कहने पर या चीन के एजेंडे पर Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau ने भारत पर ये आरोप मढ़े हैं, तो जाहिर तौर पर इसका खामियाजा भी उन्हें भुगतना पड़ सकता है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।